आप मेंसे कितिनई जिनकी हिम मत अपने पैरेंन्ट्स हो जाके मुनने की कि पापा मैं तो ना आर्टीस बनना चाहता हूं यह उल्टे हात की यहां से आगी फिर मम्मी की पास जाओगे ऐसे गुम्धे-गुम्धे तो ममी मैं तो यूटूबर बना जता हो दूसरे हाथ से मम्मी किया एगी है ना कि है आज के स्टूडियो में हम बात करने वाले इस भी टॉपिक की बारे में बात करेंगे उससे पहले मैं कुछ यहां पर बताना चाहता हो जितना टाइम मुझे यूटूबर हो चुका है लगबग 6-7 महने से जाधा हो चुका है और जितने भी मेरे सब्सक्राइबर जे सब्सक्राइब बहुत टाइम से में वीडियो बना रहा हूं और मेरे हिसाब से मैं अपना सौ परसेंट दे रहा हूं तो आपको पता है कि जब में टाइम पे वीडियो डाल रहा हूं मेरे शॉट्स भी आते रहे तो फिर भी चैनल को ग्रोव होने में टाइम क्यों लग रहे है तो यह आपके जिम्हदार है कि आप मेरे लिए एक शेर तो करी सकते हैं जितने भी आप एरे वीडियो दिखते हो सारे वीडियो को प्लीज लाइक कर देना और उन्हें शेर भी कर देन और यूँ इनफोर्मेटीव कंटेंट में हैपर शेर कर रहा है तो मैं आपसे इतना एक्सपेक्ट कर सकते हो और मैं दिल से यह आपसे कमांग रहा हूँ कि प्लीज प्लीज इस चैनल को या इन सारे वीडियो को जितने भी आपने री वीडियो को यह पर भला हो सकते है तो म लाइक करो और शेयर करो और हो सकते तो कमेंड भी जरूर कर देना जो भी आपको लगते हैं वीडियो को लेकर कि अगर आपको लगता है ना मैं कुछ गलत बोल रहा हूं या फिर कोई भी टॉपिक जो है किसी गलत तरीके से में प्रेजेंट कर रहा है तो अगहें आप मुझे करने को त्याओं तो आप देखते हो तो प्लीज देखते समय सको एक लाइक कर दो एक शेयर कर दो और अपने दोस्तों तक इनमें इंडल्ज हो चुकिए या फिर उनको ओवर्गम नहीं कर पा रहें तो उनका भी यहाँ पर बेनिफिट हो जाएगा और उस बेनिफिट का सारा क्रेट आपको जाएगा अगर आप इन वीडियो को शेयर करते हो तो तो बस देहीं बोला चाहूंगा थांकी सो मच आज के इस वी हमसा में हैं सबको आपे समझने की कोशिश करें त्क पहले समय यह कोशश करते की चॉइस क्या होटी देखा आपको कुछ पसंदे मुझे ठीक पसंदे आपके लइफ के कुछ assumptions ऐव मेरे लैं फ्यतों को ören की यह जो किप्ला च्राइns को आपाध भालत पर आपको फरक पड़ता है तो वहां पर आपको फरक पड़ता है तो जब भी आप अगर बोलते हो कि मुझे ये चीज पसंद दे तो जब आप अपने पसंद चीज में जा रहे हो यह फिर पसंद की चीज कुछ भी कर रहे हो आपका जो भी particular passion है उसको follow कर रहे हो उस दोरान आपको समझने की जरूत है कि जो भी आप follow कर रहे हो क्या वो वर्थी है, लाइफ में आप जो भी बड़े decision लेते हो, तो उन बड़े decisions की वज़े से आपकी life के उपर बहुत बड़ा impact आने वाला है, आने वाले सारों में, तो जब आपको पता है, आप इतने मैचौर तो हो ना, कि भाई आप जो भी decision लोगे, उस decision के चलते हैं, य आप जिस भी चीज़ को पसंद करते हो, वो आपका selection है, वो सही क्यों नहीं होता है, यानि राइट चीज़ को आप सिलेक्ट क्यों नहीं कर पाते हैं, इन सारी चीज़ों को हमेशा parents influence करेंगे, कि बेटा तु ये कर, बेटा तु वो कर, बेटा तु जी तो डॉक्टर बनना है, तो उस दौरान आपको समझना है कि क्या वो आपको सही है या फिर आपकी personality type को suit करता है, जैसे अगर आपको बहुत ज्यादा adventure पसंद दी, तो आपके लिए बिसनेस सही है, तो आपको जॉब की तरफ नहीं जाना चाहिए, तो ये decision आपको लिना चाहिए, I know parents are very much concerned for their child, ये नहीं कहे रहा हूँ कि आप उनसे सला मशुरा ना करो या फिर उनकी choice को follow मत करो, या आपकी choice है, उनकी choice को follow करना है या नहीं, but all I'm trying to say is, कि आपको करना क्या है, आपको सबसे पिल अपने आपको समझना है, कि मैं कैसा इंसा हूँ, यानि मुझे क्या पसंदे, क्या ये शान्ती पसंदे, पीस पसंदे, तो आपको अपनी करियर को उस तरह से decide करना होता है, कि भाई, अगर आपको शान्ती पसंदे, तो आप चुपचा बही कोई job कर रहो, अगर आपको क्या उस पसंदे, तो आप एक particular business में चले जाओ, अब यहाँ पर बात आती है, कि आपक इस बनना चाहता हो, यह उल्टे हाथ की यहां से आगी, फिर मम्मी के पास जाओगे, ऐसे घुमते घुमते, फिर मम्मी को, मम्मी मैं तो यूटुबर बना जाता हो, यह दो दूसरे हाथ से मम्मी की आगी, है रहा हमारे अंदर का passion ही, उसको बाहर निकालना नहीं चाहते, इस बिकॉज इन सारे डर की वज़े से, और हमारे पैरेंट्स भी वहां पर समझ नहीं पाते हैं, हमारे पैरेंट्स क्यों नहीं समझ पाते हैं, कि जो डॉक्टर, इंजिनेर, वकील, और क्या बहुत पूरानी रहेगी, मैं यह नहीं कि उनकी समाज में या सोसाइटी में ज करते हैं, कि तुझा तुझे तो यह करने, तुझे तो टुझे तो यूपेसि करक करना है, ती तो धो थार्ड़ी आना है, त Istitle 4 ती आना है, बहुत को वो करो जब आप ऐसा कर रहे हो तो आपको समझने की जरुवते है कि आपका चोइस क्या है कि आप वो चीज करना चाहते हो या सिर्फ परेशर की निशा कि आपको कर रहे हो कि आपको वो करना है जो आपका मन कर रहे है आप बोलोगा रहे है तुम तो बहुत ईजीली बोल जा रहे हो परेश रहे हो आपको क्या पता हमारी घर में क्या चाहिज है I can understand मैं समझ सरकतो आपके धर में क्या चाहिए बट फिर भी यापका काम आपके parents को मना आप कैसे मैं वह मुझे मत पूच ना वाप देख लो कैसे मंना रहे है वी को जो जासे मैं भी थोड़ी देर पहले बात करें कि आपके जिम्हेदार ही कि आपको अपने पूश्य को खुशी रखना है जब उनको खुशी रखना चाहते हो तो ऐसे करियर को क्यू चूश कर रहे हुआ जहां पे जातर कि आप खुद फुश्य नहीं रह पाओगे सब्सक्राइब को जो भी चीज च्यूब कर लो जानना पड़ेंगा कि मेरो को किसमय इंट्रेस्ट उस चीजिद को करने Twitter किआ अब बैक करते हैं मbnजे शा स्चादी के टाहिए करिया क्या होता है आपको बहुत होता है कि पैनंट इंच मैरंजस करबा देते या अधरन आपका लोग्श फरन की जीज़ेहों पात्री वगेरा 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 तो पैरेंट सो सिधे बोजेने देख्यों मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ मुझे सिर्फ शादी का और मेरे करियर के यह दो डिसेजन मुझे खुद लेने दो बाकि आप जो बोलोगे वो डिसेजन में लेने को तयार यारी जो भी चीज बो करते हुए आपको खुद को डिसेजन लेना चाहिए और आपको जो सही लगता है उस अको आपको एक्ट करना ची किसी के प्रेशर में आके आप यह चीज नहीं करने चीजिए कि नहीं उन्होंने बोला इसने मैंने शादी करनी और आज देखको 10 साल के बार पाता चल रहा है कि इतने जगड़े हो रहे हैं ऐसा कुछ नहीं होना चीज तो यह सारी चीज़े आपको समझने की ज़रूती कि जो लाइफ की दो बहुत ही इंपोरेंट डिसेजन होते हैं वह आपको खुद को लेने होते हैं तो हम कबसे सारी बाते कर रहे हैं कि शादी पारेंट्स करियर यह वह बट मेरा जो टॉपिक है वह यह ही नहीं मैं अपने में टॉपिक पर अभी तक आया ही नहीं मेरा में टॉपिक है ही चॉइस के बारे में कि आपकी चॉइस क्या होते हैं अब आते हैं हमारे में टॉपिक के बात कर रहे हैं आपके चॉइस की बात कर रहे हैं आपकी लाइफ का चोईस जैसे आप ग्रो कर रहे हो 15-16-17 सार जब आपकी एज है उस दौरान ये बहुत ही कुरूशियर टाइम होता है कि कहा पर आप गिर सकते हो और कहा पर आपको अपने आपको बचा करने पड़ते हैं तो यह आपकी चोईस है कि आपको क्या करना है अपने लाइ एक फिर आपके घर आती हों फिर आपके फ्रेंट्स होते और बहुत सारे इंफ्रेंस हो जाते हो तो आपको दिन आपको ध्यान देने कि बहुत बहुत जरुर्त हरती है यह आपको क्या करना है देखो मैं कोई नहीं हूँ यह फिर कोई भी आकर आपको नहीं बतानेगा वाला किसी ने किसी का ठेकता नहीं लिया यहां पर मैं अगर आपको परस्ते ले आके बताओ ना एक बच्चे को समझा कि बेटा तु यह कर बेटा तो वो मत कर तो कोई नहीं सुनने वाला है आपको दूससां को ख़ुझ से समझ ना चीस संजाना या करो यह करो के लुए तो आपकी चॉईस्ते मैं आपको पत्ति वाला तो फिर भी ठीकता है अगर गलत आ गया तो आप द्यूर्स भी कर सकते हैं अगर आपने अपके लाइफ की धग्या उडाली ना तो वहाँ पे आपको ओवरकम कर रहे हैं यानि खुद से जीतना बहुत मुश्किल हो जाएगा अगर आपकी जॉब अच्छी ने तो उसको चेंज कर सेंग हो अगर आपकी इस सारी बात आपको अभी से बता रहा हूं यह जो 30-40 साल के हो चुकिए और आपको एक लग तो उस ठाइम पर आपको सही करना बहुत पुश्किल हो जाएगा इसलिए मैं आपको इसारी बात्या भी बता रहा हूँ कि अगर आप 15, 25 सान के एज बे हो तो आप बहुती लखी हो और इसारी बात्या आपको सुनने का मौका मिल रहे है तो इन सारी बातों को समझो और आपकी चॉइस आप खुद डिसाइड करो या पर कि आपको क्या करना है क्या आपको भी ऐसे सिग्रेट दारू पता नहीं गलत गलत जीजों में इंडल्ज होना है या फिर आपको एक आइडल लाइफ जिने जब अपने बच्चों से बात करना तो मुझे समझ में आता है कि वो सब मुझे बोलते है कि अरे सर लाइफ में बहुत कम है लाइफ में स्टुडेंट से मिला उनसे जब मैं बात करा था तो उन्होंने अपने बाल काट दी तो मुझे बहुत बुरा लगा में लाइफ में कुछ चीजे हो गई कि उस वज़े से पास्ट मेमरी बार बार याद आ रही ही तो मैंने बाल काट दिए अरे यार तुम्हारी एजी कितिन है 15 साल के तुम हो नहीं और 15 साल तुम को खुद को कोई समझति नी पांच साल तो तुम ने जिये और फ्रें फांच साल में क्या हो गया तो पासट कॉनसा है तुमारा फंदरा साल कॉनसा पास्ट है डोन्के इस पीपल तो आप ऐसे क्यों करते हो अगर वह वीडियो देख होगी तो समझ लेना मैं तुम्हारी बात कर रहा हूँ जबकि तुम्हें ऐसा नहीं करना था इसलिए बोला हो गलत मत समझने के आपको समझने की जरूरत है पर आपकी जिन्दगी की धज्या मत उड़ा हो लाइफ बहुत सही है बहुत ब्यूडिफुल है अगर इसको सही से द करने के लिए इतनी बड़ी अर्थ है इतना बड़ा ब्रह्मार इतना बड़ा यूनिवर्स है आप कहां नहीं जा सकते पशरते आपको उतना सीखना पड़ेगा आपके लाइफ में ट्राजडी हो जाती जैसे उन्होंने बोला था तो अगर आपको इसा लग रहा किया बहु कर सकते हो नेजर से जुड़ कर कि तो यह विरहापकी चौूइस है आकांपके सबकुच आपको समझने की doctors тебе क्या करना चाहिए क्या करना नहीं चीए उन सारे लोगों की जो अपने लाइफ को सही दिशा में पते अब बात कर ते उन सारी लोगों की जिनको होता होता है कि हम जो कर रहे हो गलत कर रहे फिर भी उस चीज को कंटीनु करते रहते तो बहुत सारी गलतिया करते रहते रहते हैं लोगों को ना उनके जो भी पुराना इस जोन में वह थी वहां से निकालने के कोशिश करते हैं तुम उठो वहां से और कुछ अच्छा करो अपनी लाइफ में अगर कोई पढ़ा करो आगे बढ़ो देफिर कोई गलत चीजों में अटल से मुझे निगालना की कोशिश करते हैं। यानि अहंकार के चलते वो अगले को बोलने का मौका ही नहीं देते उनको एसा लगता है मुझे जो पता है ना वही सही बस that's all मेरे से बेटर तो कोई हो ही नहीं सबता कुछ भी कुछ भी टूम और जो मुझे लगते हैं वही सभिए तो ऐसी लोगों के लिए क्या करना चाहिए मुझे समझ में आता है ऐसे लोगों ने अपने दिमाग को बंद करके रखा में तो अगर आपको पर नए चाहिए ऩाफीन बढ़ित बांद गिए ने सकते हैं अगर आप चाहते हो कि आपको बहुत सारे शारी चीज़ नहीं शीखनी है जब आप सीनकigung सेह सकते हो अगर आपने अपने पन trabalho रखा स्कनी के लिए अगर आपको आ सब्गरार से अग्र कोणा आपके प्लॉस भी बता क्या रहे है अगर आप इस AREそのiłula ना समझो ना, एकसेट करो ना, एकसेट क्यों नहीं करते हैं, दिसके जो मेंटालिटी है वह रिजीड हो चुकी है, उनको लगता है भाई मुझे जो पता है वही सही है और तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं है, वंको ऐसे लगते हैं कि आप उन्हें क नीचा दिखाने की कोश रहे एक सिंपल गणी थे लाइफ का अगर आप ध्यांसे समझने की कुशिश करो तो समझो इस बात को या आप अपने आपको जितना ओपन अप रखते हो जितना खुला दिमाग आपका होता है उतना आप नहीं चीजों को सीख सकते हो उतना आप दुनिया को एक्सप्लोर कर सक ही इसले में इस самой के stat थो मुझे सब कुछ इबता हिकंगे तो तुम्हें यानि कुछ जोग पुरी दुनिया उफ्या समाज मैं कुछ और उन्होंने कुछ दूंपकर ऑलख करने सा नहीं करना तो अगर आप मेंसे के सैक्शन में बताना कि हाँ मैं ऐसा वें चेंच रोगँ व आप उपन अप रहोगे उतनी चीज़ आपके साथ अच्छी होगी और आने वाले टाइम में आप बहुत ग्रो कर जाओगे So all I am trying to say is कि आपकी जिन्दगी कल जैसी थी, आज जैसी है और कल जैसी भी होगी It's all about your choice, यह आपकी choice होती है कि आपको life को कैसे देखना है, कैसे आप चाहते हो कि आपकी जिन्दगी बने, सब कुछ matter करता है सिर्फ और सिर्फ आपकी choice के ओपर So I hope यह वीडियो आपको अच्छा लागा हुगा, I hope इस वीडियो के तुरू आपके बहुत सारी चीज़े सिख्योगी, अगर कोई भी आपके doubts होता आप मुझे comment section के अंदर पूच सकते हो, अगर आप चाहते हो कि मैं किसी particular topic क्यों पर यहापी video बनाओ, तो अगेन आप मु